बीजेपी अब बहुमत की और जाती हुई नजर आ रही है हम फिर आपको बदा रहे हैं कि ये रुजाने नतीजे नहीं है कुछ घंटों का और इंतजार करना होगा नतीजे सामने आने के लिए तो जाहिरा तोर पर जिस तरह की इस्थिति मध्यप्रदेश में आन तोर पर मानी जा रही थी कि यहां परकाटे की ठककर हो सकती है लेकिन इस वक्त इस्थितियां एकदम से तब्दील हो जा रही है मध्यप्रदेश में 156 सीटों पर बीजेपी आगे बढ़ती हुई कॉंग्रेस 72 सीटों पर वहीं 36 गण में बड़ी उलट फेर भी आप इसे कह सकते हैं रुजानों में बीजेपी को बहुमत एक घंटे के भीतर दो बार एक तकरीब अदेर घंटे के भीतर यहां दो बार तस्वीर बदल गई और लीजे बड़ा अपडेट चित्रकोट से दीपक बैज पीछे हैं यह एक बड़ा अपडेट इस वक्त आपको बता दे मद्यप्रदेश 36 गण कॉंग्रेस की कमान उनको दी गई थी इसके अलावा दीपक बैज एक बड़ा नाम और अब चित्रकोट से दीपक बैज पीछे नजर आ रहे हैं और यह बड़े बड़े नाम जो पीछे नजर आ रहे हैं यह क्या संकेत देते हैं यह तो आप समझे सकते हैं ललत क्या मारे हैं पर जो लगातार बड़े नाम आ रहे हैं और पीछे बीज़ेपी बहुमत में नजर आ रहे हैं यह रुजार आपको बता रहे हैं बड़ी खब यहां पर भी उतारे गए जो खेला यहां पर भी हुआ उसका शायद यह नजार आप यह आपको रितु बताओं कि जिस वक्त ओम मातुर ने ट्वीट किया था तब से में लगातार यह कह रहा हूं कि ओम मातुर जैसा रखती है अगर कोई ट्वीट कर रहा है तो उसके कई मायन हो सकते हैं एक बार फिर 49 पर बीजेपी आ नजर आ रही है 49 पर कॉंग्रेस में जर आ रही है 90 में से 90 स्वीटों के रुजान 36 गड़ में न्यूजेटीन लगातार आपको बता रहा है 36 गड़ में रुजानों में बड़ा उलट फेर कॉंग्रेस जहां लीट कर रही थी अब बीजेपी 50 पर पहुंच गई है रुजानों में भी बीजेपी लगातार आगे बढ़ रही है उसी के साथ साथ राजीर चकरवर्ती की मुस्कान बढ़ रही है और 50 सीटों पर बीजेपी इस वक्त आगे 38 पर कॉंग्रेस आगे नजर आ रही है दो सीटे अन्य के खाते में जाती हूं नजर आ रही है बहुत दिल्चास हो चले है चुनाओ 36 गड़ के मध्यप्रदेश में लेंड्स्लाइड विक्ट्री की तरफ बीजेपी नजर आती है लेकिन 36 गड़ में ये क्या हुआ 36 गड़ में ये क्या हुआ ये एक सबसे बड़ा सवाल बीजेपी 50 पर कॉंग्रेस 37 पर जबके दो अन्य के खाते में जाती हूं नजर आती है तो वही आद्ये के खाते में एक लगातर आंकड़ा बट रहा है बीजेपी का लगाता जैसे जैसे काउंटिंग होती जा रही है पन्ने खूलते जा रहे हैं बीजेपी के आंकड़ों का आकड़ी सामनियाएर अरोर साब ने आखिरे से बीच के आखा है, आपको सुन बाते हैं। से मिल रहा है, वहाँ पर भी लगातार नजर बनी हुई है, तेलंगा ना पहुंची हुई है, सहियोगी जस्प्रीट और तेलंगा ना कॉंग्रस अध्यक्ष के घर के बाहर इस वक्त वो है, जस्प्रीट क्या कुछ अपडेट, बड़ा उलट फेर, हाला के कुछ एक्जिट पोलिस बात के तरफ इशारा कर रहे थे, जस्प्रीट सुनिये, आज भी, जब वो दो और तीन दिसंबर की दर्मियानी रात, याद आती है, तो हम काप उठते हैं, एम आई सी गैस के कारण, गैस के रिसाओ के कारण, हजारों भाई बहन जिनमें हमारे छोटे छोटे बच्चे सामिल थे, उन्होंने, अपनी जिन्दगी खोदी, असमे काल के गाल में समा गए, भोपाल का वो दिस से भूलता नहीं है, जब सरकों पर अपनी जान बचाने, अपने बच्चों को लेकर, भाई और बहन दोड रहे थे, और वो भयानक दिस से ऐसा है, कि कई मवेसी भैसे ऐसी थी जनके पेट फट गए थे, दोड़ते दोड़ते कई लोग गिरे, और हमेसा के लिए दुनिया छोड़के चले गए, में हम सब भाई बहनों के चर्ड़ों में, सुरिद्धा के सुमन अर्पित करता हूं, लेकिन इस संकल्प के साथ, कि फिर कोई सेहर भोपाल ना बने, ऐसी गैस ट्रेजडी, सिरना दोहराई जाए, हमें सब को सोचना पड़ेगा, कि बहुल मधप्रदेश और देश की बात नहीं करता दुनिया को भी, कि बहुत एक प्रिगति की अंधी चाह में, हम प्रिकृति के साथ ऐसा खिलवार ना करें, कि प्रिकृति हमको ही निगल ले, और इसलिए, द्विकास और परियावरण में, हमको संतुलन इस्थापित करना पड़ेगा, ये धरती सब के लिए है, मनुस्यों के साथ साथ कीट, पतंगे, जीब, जन्तू, पसू, पक्षियों के लिए भी है, तो सब के लिए धरती सुरक्षित बने, और आने वाली पीडियों के रहने के लाइक भी बनी रहे, ऐसे सारे प्यास, ना केवल हम को मध्धृ देश में, बलके देश में और दुनिया में, सब को करने पड़ेंगे, अभी दुबई में प्रधान मंतरी जी ने, स्रीमान नरंदर मोदी जी ने, धरती को बचाने के लिए जो आवसक कदम उठाने, उनका जिक्रि किया था, भारत उस रास्टे पर चलेगा, मध्धृ देश भी हर संभब प्रितने करेगा कि परियावरन के साथ छेड़ चाड़ ना हो, और आगे हम विकास को ऐसा संतुलित करें, कि वो विकास हमारे लिए जान लेवा ना बने, मैं एक बार फिर, गैस पीडित भाई और बहनों के, जो नहीं रहें, उनके चरणों में सरद्धा के सुमन अर्पित करता हूं, जो हैं, उनके कल्यान के काम हम करते रहेंगे, और आगे फिर कोई ऐसी ट्रेज़ जी ना हो, इसके लिए हर संभब प्रित, प्रबंध करेंगे अभी आने, चुले पीछे चल रहे हैं, ग्रह मंतरी नरुत्ता मिश्रा दतिया से पीछे चल रहे हैं, दतिया सीट पर ये बड़ा अपडेट, और अम्बिकापुर से टिया सिंग देव भी पीछे चल रहे हैं, दो बड़े अपडेट आपको बता दे, डेपुटी सियम, अम्बिकापुर से ट तो लगातार अपडेट हम आप तक पहुंचा रहे हैं और अब मेरा ख्याल है कि एक बार हमें अवंतिका का भी रुख करना होगा अब आम भी का वो तो यू जो कि 36 गण मध्यप्रदेश में बहुत जादा एहमियत रखते हैं उनके लिए सीधे आपको बता देते हैं टीएस बाबा ट्रेलिंग के तौर पर सीधे नजर आ रहा है विश्रुदेव साही लीड कर रहा है ननकी रामकबर का भी नाम है ये भी पीछे चल रहे हैं शविंद करनी पड़ रही क्योंकि घंटों से हम ये नाम देख रहा है मोहन मरकाम का आप जिक्र कर रहे थे ट्रेलिंग यानि कि पीछे चल रहे हैं कॉंग्रेस पार्टी के तरफ से दीपकुमार बैच पीछे चल रहे हैं एक बहुत बढ़ा दाव प्रदेश रदेक्ष बनाते हुए लाडली बेहनों के डाडले भाईया और मध्यप्रदेश की सीटों को लेकर वियाईपी सीटों को लेकर अगर हमें बात कर लूँ तो लीडिंग और ट्रेलिंग स्टेट में यानि कि जो पीछे चल रहे हैं नाम उन्हें लेकर एक बहुत महतुपुन जानकारी माया सि बीजेपी की तरफ से लीड करती हुई प्रदिम सिंग तोमर को आप देखेंगे लीड करते हुए वो तो अच्छे खासे वतुल के साथ भी आगे चल रहे हैं डॉक्टर मोहन यादव पीछे छूट रहे हैं कहीं न कहीं बहुत लगातार इस स्टिती पे में नजरे गड़ा देखेंगे कि दिल्चस्प फाइट होने वाली थी प्रचंड बहुमत की और रुजानों में भारती जनता पाटी नजर आ रही है लेकिन शतीजगण में दूसी तरफ बीजेपी अच्छी खासी लीड लेती हुई रुजानों में एक बार फिर से आपकोई वाल दिखा देत यह महतपून टेरे 36 गढ़ मध्यप्रदेश के इनही के किस्मत का फैसला यह राष्टे स्तर के नेता जो मध्यप्रदेश 36 गढ़ में लगातार जोर देते हुए नजर आ रहे थे लाहार की आप बात करते हैं टे सिंग देव की आप बात करते हैं अलग-अलग लोर्मी की आ और यहां पर भी हल्चल तेज हो गई है क्योंकि जल से जल कुछ-कुछ ऐसी सीटें जहां पर रुजान नतीजों में तब्दील होंगे सबसे पहले आप तक बात पहुचाओंगी बिल्कुल अवन्तिका टीयस सिंग देव कभी आपने जिकर कर दिया और यहां पर एक बात यह भी दिल्चस्प की टीयस सिंग देव और उनके सामने जो अगरवाल साहब है किसी दौर में बड़े रिष्टे हुआ करते थे और अब सियासत में एक दूसरे के आमने सामने के गंटे में इतना लंबा आपका तजूरुबा है देड़ गंटे में इतनी हेर भेर आपने मेरा ख्याल है कि नहीं देखी होगी जी प्लीज ललित मुझे 2013 को चुनाओ याद आ रहा है 2013 में भी कुछ ऐसे ही उलट फिर हो रहा था एक बज़े तक कोई और पार्टी कारयाले में पटाके फूट रहे थे और एक बज़े के बाद ये शिफ्ट हो गया दूसरी पार्टी कारयाले में पटाके फूटने लगे थे तो 2013 से हम तुलना करें कुछ ऐसी लग रहे हैं पर काटे के टक कर आगे पीछे वही श्तितिया पर नजर आरी क्योंकि जो इस प्रकार से मद्दान हुए हैं जिस प्रकार से गिंतिया चल गिया एक दो राउंड के बाद जो इस तितिया हो रही है ति वही श्तितिया है और ये खोशना पत्र है वुपेश बगेल जी का चेरा है और सरकार के जो काम उसमें जनता मुहर लगा देगी और मैंने का सुरुवाती रुजान में जरूर भारजंता पाल्टी के हमारे साथ बहन बैठी हुई है उनको खुश होना चाहिए लेकिन इस बात के लिए खुश होना च रिख्शन करने में मुझे लगता है कि इसरु कौंग्रेस को भी पक्ष्मे बैठना पड़ेगा और जो आख्रा मुझे लगता है 14 और पंदरा पिशले बार जो हमारी हालती मुझे लगता है अब कौंगरस के उपर यह बीतने वाली है और ये बात सही है कि स्टु अर यह ल अब बात करें थे बार बार एंपी का भी फिगर देख रहे हैं 154 बीजेपी यहां दिख रहे हैं और तिरपन यहां आप देख रहे हैं यहां अला कि रुजान है दोनुई जगों पर और फिगर आता है फाइनल यह आगे बता चलेगा लेकिन महिलाओं का रोल बहुत है इंप महिलाओं 36 गड़ की बात करें यहां पुरे भारत की तो आधी अबादी कंस्टिट्यूट करती है और बहुत ही निर्नायक भूमिका आदा कर रहे हैं पिछले दो तीन इलेक्शन को देख लेजिए लोकसभा को भी हम देख सकते हैं तो महिलाओं बहुत ही निर्नायक भूमि बुए दो कission करें तो महिलाओं निर्नायक भूमिका रहेगी और जिससे हमारी मोदी जी ने महिला रेमेंग स सावित ह候गी देखिया है ये तो तय है कि महिलाओं को ठगने काम भार्ति जन्ता पार्टी ने किया है चाहे केंदर मेरी जरुएसन भी लाकर किया हो क्योंकि पहले बार कोई देखा जा रहा है देश में कि जो बिल आज पास हो जाता है उसका लाब आपको 20 साल बाद मिलेगा तो ये ठगने से ज़्यादा कुछ नहीं है क्योंकि भई आज आपने बिल ला दिया है और बिल ला के मुझे तो अगर इनको वाकि में महतारियों के वंदन करने की इनके मनसा होती तो इसी विधान सबा में विल लागो हो जाता विधान सबा के चुनाओं में लेकिन की मनसा तो कभी रही नहीं है और जिस प्रकार से महतारियों अदन की बात यहाँ चलेगा नहीं लेकिन कीरण जी से पूछना चाहता हूँ आप तो यहाँ पर विपक्ष में रहेंगे लेकिन सेंटर में कम से तीन महना आपकी सरकार रहेगी तो क्या महतारियों अदन को पूरे देश के लिए क्या लागू करेंगे आप यहाँ पे 500 उपे सिलेंडर देने की बात करने चूट क्या आप तो यहाँ पर सरकार में नहीं आ रहे हैं क्या नरेंद्र मोदी जी पुरी देश भर की मातवर भनों को 500 रुपए सिलेंडर में छूट पदान करेंगे क्या जिस प्रकास यहाँ बाते करेंगे किसानों का 31 सो विधान की मत देंगे क्या यह चीजें समझ में आ जाती ह है क्योंकि भारति जनतापार्टी क्या ध्वखा देना है और वाता तो के करको पूरा गतार delivered बहुत की ठगने में काम्याब दिखरी नई इस फिगर में ही में बात कर रहा था क्योंकि यहां पे माता भणों ने उस ठगने वाले जो इस्तिती थे उसे दूर है और फिगर बदलेंगे फिगर इसलिए बदलेंगे क्योंकि अभी दो राउंड हुए हैं किसी भी हर भी धान सब्सक्राइब आप देखेंगे कि मद्दाता अब भड़े हुए जैसे पश्चीम धान सब्सक्राइब कर लेते हैं लाश्ट टाइम 2,50,000 कास मद्दाता थे इस बार 2,86,000 कास मद्दाता हैं तो बड़ा एक मद्दा कितना एहम रहा है आगर आप लोगों की बात करूँ मैं इस बार यहाँ पर निश्चित तोर पे पिछली बार कॉंग्रेस अगर सत्ता में आई थी तो सिर्फ और सिर्फ अपने घोशना पत्र के भरोसे और मुझे लगता है बिशेक जी फिर इस बार भी भाजपा का घोशना पत्र बहुत अहम भूमिका निभाएगी भाजपा को साशन में लाने के लिए सत्ता में लाने के लिए जितनी योजनाय हैं महिलाओं के लिए करमचारियों के लिए युवाओं के लिए तो निश्यत तोर पे मुझे लगता है जिस वेसे कॉंग्रेस की सरकार ने चला है महिलाओं को युवाओं को तो पूर्ड विश्वास करेगी च्छतिस गड़ के युवा, महिला और करमचारी और मुझे लग रहा है वापस भाशपा च्छतिस गड़ में साशन करने वाली है जितनी निराशा हुई है च्छतिस गड़ की जनता को पिछले पात साल में च्छतिस गड़ कांग्रेस के द्वारा मुझे लगता है जनता उनको सबक सीखाने के लिए तैयार हो चुकी है अगर जनता को निराशा होती तो मुझे नहीं लगता कि नरहें नरहामोदी जी जी करना पड़ा तो इतने भाइब है कि अनन फनन में ट्वीटर के माध्यां से दूसरे जिन जारी करते हैं कि 15,000 देंगे आपकी सरकार ने 410 कांग्रेस के सिलेंडर जो मिलता था कहां सरकार में आपके मुख्य मंद्री हिमाचल के चुना पड़ा हुआ है अगर हिमाचल के चुनाओ में भूपेश बगिल जी बोले थे अगर हिमाचल में कांग्रेस आती तो पास्व में सिलेंडर मिलता हो गया गोट हो गया वहां को ने पंद्रा लाक आस्तंग नहीं पढ़ा पाए बड़े आश्यर की बात है एक सवाल जो फिगर को देख के समझ में आ रहा है मैं आप दोनों से करना चाहूंगा हलाकि रुजहान ही है लेकिन रुजहान में बड़े चेहरे बहुत सारे पीछे दिखने चाहें भाजपा के हों कॉ क्या बड़े चेहरे वो कमाल क्यों नहीं दिखा पा रहे हैं दोनों देखे जितने भी कांगरेस के बड़े नेता हैं और करदावर नेता हैं सरकार के जो मंत्री हैं वो सब भी अपने छेत्रम जीतेंगे मैंने हमेशा बात हमेशा कहा है जब से चुनाओं के बात हुए मारे मैं देखते हैं 2018 का तो कहीं हर विधान सवंभाजनता पार्टी को 30 35 408 मिले हैं सब्सक्राइब करदावर नेता है और यह पहला दूसरा राउंड है भी तीसरा राउंड शुरू भी नहीं हुआ है तो यह कहपाना की बड़े चेहरों को जनता ने नकार दिया बड़े चेहरों को टकका दिया भी कहना ठीक बात नहीं होगी बहुत जल्दबाजी होगी पर इस बात को भी ध्यान में रखना चाहिए कि यहां कॉंग्रेश का सीधा मुकाबला भार्टी जनता पालिटिक साथ और भी जिस प्रकार से यहाँ पे जो ओटर्स आएं जिस पर मद्दान हुआ है इस चीजे बता भी रही है किरन जी आप क्या को लगता है बड़े चेहरू किया पेक्षा नए चेहरों को लोग ज्यादा पसंद करते हैं निश्वी तोर पे अभिशेग जी नए चेहरे पे जनता नहीं उमीड नहीं आशा के नजर से देखती है और उनके जीत का जो परसंटेज जादा होता है लेकिन फिर भी हम पुराने चेहरों को नकार ने सकते हैं उनके पास अनुभाव होता है उनको कार करने का अनुभाव र रहता है तो यह तो शुरुवाती मेरे ख्याल से शादी एक या दो राउंड का रिजर्ट साफ कर देता है कि कोई मतदाता से जादा बड़ा हो गया है लगातार यह चर्चा हैं आपके पास भी हमाएंगे बहुत सारे सवालों के साथ और यह चर्चा मरीन ड्राइब से लग चर्चाओं के दौर को थोड़ा सा देश के जो राजधानी है वहां के तरफ शिफ्ट करने की कोशिश करते हैं बहत खास मेमान लगातार हमाएं साथ भी बने हुए है राजीर जी बने हुए है सुरेंज जी आपके पास इस्तितिया एकदम बदलती हुई 56 32 ललीज जी सुर्वाती रूजान है मैं कहता हूँ कि यह जल्दबाजी होगी निश्चित तोर पर जो परिणाम आएंगे वो कॉंग्रेस के पक्ष में होंगे थोड़ा सा इंतजार करना चाहिए और जो कॉंग्रेस के नेताओं के संदर में जहां तक बात कही जा रही है राजीव जी के मुस्कान एकदम चाड़ी हो रही है जवाब बोल रहे हैं कि बड़े नेता हमारे जीतेंगे दरसल कॉंडा गाओं कॉंटा यहां पर 70-80 वोटों से जो लीड है या पीछे होना है वो दिखा रहा है यह बड़ा है यह बड़ा हैरत में डालता है मेरे ख्याल जो कहना चीए कि लेंड कॉंग्रेस की एक उर्वरा भूमी थी और कॉंग्रेस के लोग यहां विकास नहीं करते थे कि लोग पिछड़े रहे सडकों से दूर रहे तीन दिन के वर्षा में कड जाता था 36 पूरे देश से तो वो 36 के हाला थे कॉंग्रेस ने बना के रखा था कि हमारी जागिरदारी रहेगी उस 36 गड़ में भारती जंता पार्टी पिछले बार हार गई हमने नमरता से हार को स्विकार किया और आज भी मैं कहता हूं जो 36 गड़ में मेंडेट है जो अभी हमारे मित्र कह रहे थे कि धलनजय जी कॉंग्रेस के कि महतारी वंदन योजना गरे लक्ष्मी योजनाप हम जब चुनावी मैदान पर गए रितू जी महिलाओं ने कहा कि गली गली गाओं-गाओं में शराब के ठेके खुल दिये गए ये कॉंग्रेस पार्टी हम महिलाओं को क्या समझती है शराब बंदी की कसमे खाने के बाद अगर कॉंग्रेस पार् गिनारें कॉंग्रेस की अगर ऐसा था तो फिर पीछे करना ही नीची था ना दो अधार अथा में एसा जनता जनारदान है हम तो नमरता से स्विकार करते हैं तो चाहती है कम्याद की तबी देखे मैं रितू जी बात को समझें कॉंग्रेस की फल्टाइल लैंड 36 गड़ उस के बाद हम सबसे देखा जाए तो साइकल पे दो सांसदों वाली पार्टी और मेहनत करने वाले लोग आज लोकसभा में प्रचंड जनादेश के साथ बैठे हुए हैं बड़े हैरत की बात है कि अटल जी अब पोस्टर में रहते नहीं जबके नमन आप उन्हें हमेशा करते सुरें जी आपका प्लीज एक कमेंट आज सत्रहवे नंबर पर है तो इनको तक्लिव हो रही है जली गली में हुका पार खोलने मा ले गई थे और हमारी सब्सक्रार ने तो कम किया एक सो तीन दुपा ने बंद किये खपत में कमी आई अंग्रेजी शराब देशी सराब और उस दिसा में जो है कोई भी भाजपा ने था आगे नहीं किया गया था इनके चेहरे पे नली जी तीन मेंडेट जनता इतनी नाकारा नहीं कि हमको जो तीन जनादेश दिया था वो तीन जनादेश था विकास का डेवलाप्रेंट का वो तीन जनादेश था कि हमने कानून में वस्ता ठीक की तीन जनादेश था कि हमने सडकों की मरमत की सडकों को ठीक क्या 36 गड़ को जोड़ा रिदय से दिल्ली से भौपाल से पुरे देश और दुनिया से आप देखिए पर कैपिटा इनकम अगर बड़ा है तो हमारी तीन वर्ष की सरकार के कारण इन्होंने तो शासी हजार से एग लाग तैंतिस हजार प्रति रक्ति आए बड़ी है पूरे देश में आर्ट प्रवस्ता के तीनों सेक्टर क्रिस्टी, उत्पादन और सेवा तीनों में राष्टी उसस से बैतर है रमंग सीके ब्रस्ता चार और भोटालों की बेट चड़ीती कुपोसान, एम्मीनिया, मरेलिया से होनी वाली मौत और इनके फोकस में कंशन खोरी थी गटिया मोबाइल, गटिया टिफिन, अमक्योंगी एक्स्प्रेस में ललिक जी, 2013 की चर्शा हो रही थी, 2013 में लगबग यही सी थी तस्वीरें देख ली जाएं, कुछ तस्वीरें देख ली जाएं, चलिए और अब वो पौधा रोपते हुए नजर आये हैं, हालाके लंबे अर्शे से, जो 2003 में अगर यह माना जाए कि 2003 में साद्वी ने जो पौधा मध्यप्रदेश में रोपा था उस पौधे को व्रक्ष बनाने का काम, मुख्यमंतरी शवरासिन चोहर ने किया है और यह पौधे का, यहीं उमीद करें और इसी उमीद से आज फिर पानी देने शायरा आंकडे तो रितू कुछ इस तरीके से ही कह रहे है, आंकडों की भी बात कर लेंगे लगाता टेली इस वक्त चल रही है, 230 में से 230 के रुजहान, 154 पर बीजेपी, 73 पर कॉंग्रेस तीन अन्ने के खातेओं में जाती निजर आ रही है 36 गण में लेकिन बड़ा फेर बदल इस वक्त रुजहानों के हिसाब से नतीजे भी हम आपको पताएंगे, 36 गण में, 90 में से 90 के रुजहान, 15 पर बीजेपी, 33 पर कॉंग्रेस हमारे प्रदान मंतरी, स्रीमान नरेंदर मोदी जी, MP के मन में है और मोदी जी के मन में भी MP है, उनके प्रती, असीम सृद्धा और अगाद विश्वास है उन्होंने जो यहां सभाए की, जन्ता से अपील की, वो जन्ता के दिल को छूगई और उसी के कारण ये परिणाम, जो अभी रुजहान आ रहे हैं, ये प्रमुक कारण है डवल एंजिन की सरकार, दिल्ली में तुधान मंत्री जी की नेतरत में केंदर सरकार ने, जो काम किया उसको यहां ठीक से हमने इंप्लिमेंट किया और जो यहां योजनाए बनी लाड़ी लक्ष्मी से लेकर लाड़ी बेहना तक का एक अदवुत सफर जो मद्ध प्रदेश ने टै किया गरीबों के लिए, किसानों के लिए, भांजे भांजीों के लिए जो काम हुए वो भी जन्ता के दिल को छूगए और एक परिवार मद्ध प्रदेश बन गया अमित साहजी की अचूक रणनीती उनका जिस धंग से हाँ साथ मिला और हमारे राष्टिय अद्धिक स्रीमान जी पी नड्डा जी का महर्ग दर्सन हमारे संग्ठन के नित्रत्व में कारी करताओं ने अनठक परिस्रम किया प्रदेश अध्यक्च संग्ठन महामंत्री उनके साथ तीम जुटी रही और जैसा भूपेंदर यादव जी ने सिप्रिकास जी ने असुनी वेश्टनव जी ने जो मार्ग दर्सन किया उससे चुनाओं के अभियान को सही गती और दिसा मिली और इसलिए मैंने पहले भी कहा था हम बिल्कुल कमफर्टेबल मेजार्टी सांदार मेजार्टी भारती जनता पार्टी को आएगी क्योंकि जनता का प्रेम हर कहीं दिखाई देता था मैंने पहले भी कहा कि अब लाडली पहना नहीं लाडली लक्ष्मी पचास परसेंट रिजर्वेशन इस्थानी निकाय के चुनाओ में कन्या बिबा प्रधान मंत्री जी की जो योजना थी प्रधान मंत्री मातर बंदना योजना उसका धंक से क्लियान वियन उसका प्रभाओ बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जैंसे अभियान संपत्री की खरीद में बेहनों को रजिश्टी सुल्क में कभी फिर 35 परसेंट भरतियां ओवर आल रिजर्वेशन दिया बेटीों को बेहनों को और फिर लाडली बेहनाने जिन्दगी बदली तो बेहनों के मन में एक असीम प्रेम एक आसीम विस्वास पेदा हुआ अब हम विस्तार से अभी अभी तो प्रारंबिक रुजण है लेकिन हमारा विस्वास है कि हम सानदार बहुमत प्राप्त करेंगे बाकी चर्चा फिर विस्तार से बात बातले हैं दनीवादा लाडली भेना ने जिन्दगी वदल दी और उसका इंपेक्ट जो है बहुत श्रांदार मध्यप्रदेश में इस बार देखने को विला है क्योंकि बहनों पर तो इसका असर पड़ा ये बड़ा पूरे परिवार पर कहीं न कहीं इसका पूरा असर देखा गया जैसे टर्निंग पॉइंट ओम माथूर साब का ट्वीट था 36 गड़ को लेकर एक और टर्निंग पॉइंट एक और तस्वीर जो मध्यप्रदेश के चुनाओं के लिहाज से याद करनी चाहिए 17 तारीख की शाम को जब मुख्यमंतरी आए तो उन्होंने इस बात का जिक्र किया कि लाडली बेहनों ने काटा निकाल दिया है लाडली बेहनों ने काटा निकाल दिया है बेहत खास मैमान लगातार हमाई साथ बने हुए राजीव जी सुरेंद्र जी हमाई साथ बने हुए इसके अलावा दो और बेहत खास मैमान जो इस वक्त हमारे साथ जुड़े उनसे तारूप भी कराएंगे उनसे कमेंट भी लेंग प्रुद्रा जी हमें साझ जुड़े हुआ आपका बहुत स्वागत और सबसे पहले आपका एक कमेंट रुद्रा सर चर्चा हो रही थी जवाद साब बीच में बैठे हुए थे आपने कहा कि करेंट तो लगेगा प्लीज आगे तो देखिए करेंट आज लग गया है और करेंट ऐसा लगा है कि मुझे लगता है कि ये करेंट का असर 2024 तक रहेगा और 2024 के बाद भी जो अन राज्यों के चुनाओंगे वहां तक रहेगा तो हलांकि वो आज है नहीं होते तो मुझे समझ में आता कि